गोपाल चन सरकारी नौकरी से रिटायर था वो शेहर में अपनी पत्नी और बेटे के साथ रहता था अनन्त उनका इकलोता बेटा था इसलिए बच्पन से ही वो से खुब लाट प्यार करते थे अनन्त एक कमपनी में अकाउंटेंट की नौकरी करता था लेकिन उसके दोस्तों की संगत कुछ खास नहीं थी जिनके बीच रहकर वो बुरी आत्ते सीख्या अब उदारू और सिगरिट पिने लगा उनके साथ घूमने जाने लगा एक रोज हाँ हाँ मेरा भी बड़ा मन है मसूरी जाने का मैं कबसे हिल स्टेशन गया नहीं वैसे भी शहर में गर्मी से बुरा हाल हो रहा है तो ठीक है फिर दो दिन के बाद का प्लैन बनाते है तु मेरे घर आ जाना हम सब साथ में ही निकलेंगे क्या हुआ अनन तु कहीं जा रहा है क्या अब हा मा मैं और मेरे दोस्त मसूरी जा रहे हैं खुमने के लिए अच्छा ठीक है लेकिन ध्यान से जाना दो दिन बाद अनन्त ओफिस से छुट्टी लेकर अपने दोस्तों के साथ मसूरी के लिए रवाना हो जाता है वो सब रास्ते में खुब इंजोई करते वे जाते हैं तकरीबन साथ गंटे बाद वो सब मसूरी पहुँच जाते हैं मसूरी के बाजार में राधा नाम की एक लड़की ठंडा ठंडा शर्बत बना कर बेच रही थी आईए आईए दस रुपे में ठंडा ठंडा शर्बत पीजिए अनंत की निजर जैसे ही राधा पर पड़ती है तो वो उसकी खूपसूरती का दिवाना हो जाता है और जब तक मसूरी में रहता है किसी ना किसी बहाने से राधा के पास जाने की कोशिश करता राधा एक गरीब घर की लड़की थी जो पास के ये गाउ में रहती थी वो शिवजी की बहुत बड़ी भग थी हर रोज काम पर जाने से पहले वो शिवजी के मंदर जरूर जाती एक रोज जब वो मंदर में थी तब ही अनन्त वहां आया और उसने राधा को अपने मन की बात क्या दी अब जब से तुम्हें देखा है बस तुम्हारा दिवाना हो गया हूँ राधा अम मैं शहर अकेले नहीं लोटना चाहता मैं तुमसे शादी करके तुम्हें अपने साथ शहर ले जाना चाहता हूँ बोलो तुम मिरा हाथ थमोगी अनन्त की बात उसे राधा शर्म आ जाती है और वो उसके साथ शादी कर शहर आ जाती है जहां गोपाल चंद को राधा अपनी बहु के रूप में पसंद आई तो वही राधा की साथ सरला को वो बिल्कुल पसंद नहीं थी वो हमेशा उसे परिशान करती और घर के सारे काम उससे ले थी ऐसे एक रोज शादी के एक महीने बाद जब अनन्द ट्रिंक करके गाड़ी चला रहा था तो उसका एक्सिडेंट हो जाता है गोपाल चंद और उसकी पतनी हॉस्पिटल पहुँचते है पीछे से जब राधा को इस बारे में पता चलता है तो वो भी हॉस्पिटल पहुँचती है आनन्द ICO में था और गोपाल चंद और उसकी पतनी बाहर खड़े थे माजी अब आनन्द कैसे है वो ठीक तो है ना मैं एक बार उन्हें देखना चाहती हूँ सरला तुम बेकार में ही राधा बहु को डांट रही हो गलती हमारे आनन्द की है वो शराब पीकर गाड़ी चला रहा था नशे में वो था तब ही उसका एकसिडेंट हुआ है गोपाल चंद में बहुत समझानी की कोशिश की पर सरला फिर भी राधा से नफरत करती रही आनन्द घर तो आ गया पर उसके पैर खराब हो चुके थे राधा मनी मन बहुत रोती थी सरला उसके साथ बहुत बुरा बरताव करती थी सरला की बाते सुनकर राधा अपने कमरे में जाकर रोने लगती है तब ही उसके पिता आ जाते है कैसे हो गोपाल और आनन्द बेटा कैसी तबियत है ठीक हूँ बाबुजी सरला कुछ तो सुचा करो सदानन्द इतनी दूर से सफर करके आनन्द से मिलने आया है कम से कम उसके लिए चाय पानी का इंतिजाम तो करो राधा बिटिया अपने पिता जी को ड्रॉइंग रूम में ले जाओ और आराम से वहाँ बैठ कर बाते करो अपने पिता से मिलकर राधा फूट फूट करोने लगती है उसकी आँखे भराती है और वो अपनी सारी दुख भरी बात अपने पिता से कह देती है राधा बिटिया कावड यात्रा शुरू हो रही है हमारे गाउं के शिव मंदिर वाले पुजारी जी ने कहा है तो इस सावन माह में कावड यात्रा कर और उस चल को आनंद जी के हाथों से शिवलिंग पर जला भिशेक करवा भगवान शंकर तेरे सारे दुख दूर कर देंगे सच मुझ बाबा फिर तो मैं कावड का जल भर कर जरूर लाओंगी अगर मेरे ऐसा करने से मेरे पती ठीक हो सकते है तो मैं भगवान भोले नात की कावड यात्रा करने हरिद्वार जरूर जाओंगी राधा अपने पती की सलामती के लिए कावड यात्रा का प्रण करती है तेरे पिता ने कहा और तुम मान गई पता है कावड यात्रा करना कितना कठिन है तेरे ससुर जी और मेरी उमर हो चली है तू अकेली पैदल कावड यात्रा कैसे करेगी? मा जी मैं अकेली कहां हूँ भगवान भोलेनात सबका अशिरवाद मेरे साथ है मैं भोलेनात के नाम का जाब करते हुब कावड यात्रा पूरी करूंगी। पती से प्यार करती है। मुझे अपने बेटे से प्यार नहीं है। मैंने कहा ना मैं भी जाओगी। मैं भी तो देखू कितनी शक्ती है तेरे भोले बाबा बेब। और फिर दोनों साज बहु कावड लेकर जैबंग भोले का जाब करती हूँ पैदर निकल पड़ी। और फिर वहाँ से जल लेकर वापस लोटती है। राधा को भगवान भोलेनाद पर पूरा विश्वास था। वो आनंद को लेकर शिव मंदर पहुचती है। आनंद वीलचियर पर बैठा था। राधा शिवरिंग के पास आखे बंद करके पूजा करी रही थी। तभी आनंद ने देखा राधा के पास एक काला नाग बैठा है। आनंद राधा को आवास लगाता है पर भगतों की भीड में राधा सुन नहीं पाती। आनंद में एक अठुद शक्ती आजाती है और वो वीलचियर से उठ जाता है और दोड़ कर राधा के पास जाता है। राधा बचो, तुम्हारे बराबर में नाग है। कहां है, कहां है नाग। आनंद की बात सुनकर भग थैरान रह जाते है। यहीं तो था, कहां गया। राधा मैं सच कह रहा हूँ, तुम्हारे पास एक नाग बैठा था। सुनिए, आप वीलचियर से यहां तक चल कर आए, आपने देखा आप चल सकते हो। हां राधा, मैं अपने पैरो पर खड़ा हो सकता हूँ, राधा मैं खड़ा हो सकता हूँ, यह कैसा चमतकार है। के महीने में कावड यात्रा करने का कितना शुपकारी फल मिलता है। यह आज हमने देख लिया है। हे शिव शंकर, मुझसे जो भी भूल हुई हो उसके लिए मुझे शमा कर देना, मेरे परिवार पर अपनी कृपा बनाए रखना। सब मिलकर भगवान शंकर की पूजा अरशना करते हैं और उन्हें नमन करते हैं। फिर सरला भी शिवलिंग पर जला भी शेक करती है। भारानम दोनों मिलकर हर साल कावड यात्रा के लिए जाने लिए। गायत्री एक गरीब ब्रामहन की बेटी थी। वह भगवान शंकर की पूजा करती थी। इसलिए उनकी इच्छा मानकर गायत्री ने महेश से विवाह के लिए हाक्या दी। लेकिन विवाह के बाद जब गायत्री ससुराल पहुची। जैसे आपकी छोटी बहु अपने साथ कुबेर का खजाना लेकर आई हो। बिल्कुल ठीक कहा आपने भाबी। देवर जी तो पहले ही निठल ले थे। उपर से देवरानी आई वो भी भी खारन। अभी तो नई बहु घर में आई है। उसके कानों तर तुम्हारी आवाज पहुचेगी तो उसे कितना बुरा लगेगा। बुरा लगता है तो लगे। पर इस घर में आज से उसी की चलेगी जिसका पती काम करता है। उमा और सरोज की बाते सुनकर गायतरी की आखों में आसुरा जाते हैं। गायतरी को लेकर कहीं घूमा। आ महेश बड़े भीया ठीक ही तो कह रहे हैं। अभी तुम आराम करो, काम तो हम संभाल ही रहे हैं। पर भीया। पुजा पार्ट में लगी रहोगी तो घर के काम कौन करेगा। भाबी आज मेरा सोमवार का व्रत है। इसलिए भगवान शंकर की पूजा कर रहे थी। भगवान शंकर की पूजा करने और व्रत रखने से घर का काम नहीं हो जाएगा। वो तुमें अपने हाथों से ही करना है। कपड़े रखे हैं जल्दी से निप्टालो फिर रसोई में खाना भी चड़ाना है। तुम दोनों इतनी निर्दई कैसे बन सकती हो। अभी कल ही तो गायतरी बहु शादी होकर आई है। उसके हाथों की महदी तक नहीं उत्री। इतने सालों से सरोज और मैं मिलकर इस घर का सारा काम कर रहे हैं। ये करेगी तो कौन सा इसके हाथ घिस जाएंगे। गायतरी की दोनों जेठानी बहुत करवे स्वभाव की थी। अब तो रोजाना ही वो आराम से बैठी रहती और गायतरी पूरा दिन घर का काम करती। ये बात महेश को सहन नहीं हुई एक दिर। भीया मैं अब दोनों से कितने दिनों से कहा रहा हूं कि मुझे भी दुकान जाना है। अपने भाईयों की बातों की ऐसी चोट लगी कि एक सुबह गायतरी अभी सो रही थी। गायतरी मुझे माफ कर देना मैं तुम्हें बिना बता ये चिठ्ठी छोड़ कर जा रहा हूं पर मैं अब तभी लोटूँगा जब मेरे पास बहुत धन दौलत होगी। महेश की चुठी पढ़ कर गायतरी रोने लगती है। मुझे तो पहले ही पता था अब देवर जी के बसकी कुछ भी नहीं है। छोड़ कर चले गए ना हमारी चाती पर मुंगदलने के लिए अपनी पत्नी को। हे भोले ना मेरे पती की रक्षा करना। वो ना जाने कहां चले गए है। बहुत हो गई तेरी शिव भक्ती। तेरा पती तुझे छोड़ कर चला गया है तो अब इसका दंड भुगत। जाकर सारा काम निपटा। रसोई में खाना तैयार कर। आज हमारा पूरी पक्वान खाने का बहुत मन है। इसी तरह गायत्री अत्याचार सहती रहती है। महेश को गए छे महीने हो गए थे और उसकी अभी तक कोई भी खबर नहीं थी। गायत्री रोजाना भगवान भुलेनाद के सामने बहुत रोती थी। इसे धक्के मार कर बाहर निकाल दो भाबी। अरे छोड़ दो इस बेचारी को। भाबी इनकी आने तक मुझे यहां रहने दो। मैं भीक मागती हूँ। जैसे ही उमा और सरोज गायत्री को धक्का देकर घर से निकालने लगती हैं तभी एक हाथ गायत्री को थाम लेता है। महेश बेटा तू आप आगए अब कहां चले गए थे। मैं भीक मागती से उसकी धनराशी लूटकर ले जाने वाले थे। मुझसे यह देखा नहीं गया और मैं उनसे सामना करने लगा। तभी वहां से कुछ गुजरते रहगीर मेरी मदद को आ गए। और ये देख वो चोर भाग गए। उनके पास ही काम कर रहा था। उनके कहने पर ही मैं वापस लोटाओं। अब तो मेरे पास इतनी धनराशी उपलब्ध हो गई है कि मैं अपने परिवार को आराम से चला सकता हूँ। ये सब बोले बाबा की कृपा है। आज उनकी वज़े से सब कुछ अच्छा हो रहा है। सुनो जी कर महा शुवरातरी का पावंत योहार है। क्यो ना हम इस योहार को धूम धाम से मनाएं। हाँ गायतरी हम इस त्योहार को बहुत धुम धाम से मनाएंगे और मिलकर भगवान भोले नात की महा पूचा करेंगे मा जी और आप अगर बुरा ना मानो तो हम इस त्योहार के लिए जेट जी और जिठानी जी को भी बुला ले तुम जानती हो ना गायतरी उन सबने तुम्हारे साथ कितना बुरा विवहार किया है फिर भी तुम उन्हें बुलाना चाहती हो घर में इतना बड़ा पर्व मनाय जाए और घर के लोगी ना शामिल हो तो अच्छा नहीं लगेगा जी और फिर ये तो भगवान भुले नात का त्योहार है इसमें हमें सब को बुलाना चाहिए गायत्री अपने जेट जिठानी को महा शिवरात्री के त्योहार के लिए नोत्या दे आती है पर गायत्री के ठाट बाट देखकर दोनों जिठानी बहुत इर्शा करती है मैं भी देखती हूँ इनका ये महा शिवरात्री वरत कैसे पूर्ण होता है आपने क्या युक्ती सुची है भाबी? तुम देखती जाओ सरोज की मैं क्या करती हूँ? सब लोग गायत्री और महेश की घर शिवरात्रित योहार के लिए पहुँचते हैं उमा और सरोज मिठी-मिठी बातों में गायत्री को फसा लेती है गायत्री, लाओ, फला हार बनाने में हम तुम्हारी मदद कर देते हैं ठीक है भाबी, ये कोटो सिंखाडे के आटे की पूरी और आलू की सबजी का भोग मैं बना रही हूँ आप साबुदाने की खीर चढ़ा दो ये लो उमा भाबी, आपने जो मंगाय था उमा चुपके से साबुदाने की खीर में मांस की टुकडे मिला देती है उसके ऐसा करते ही भगवान भोले नात प्रोध में आ जाते हैं और उमा और सरोज दोनों की आँखों की रोशनी चली जाती है वो दोनों अंधी हो जाती है और चिलाने लगती है गायतरी के बार बार नमर विंती करने से भगवान भोले नात प्रकट होते है गायतरी इन दोनों को इनके पापों का दंड मिला है इन्होंने तुम्हारी द्वारा तयार किया हुआ महा शिवरातरी का प्रसाद भंग किया इसी लिए मैंने इनके नेतरों की रोशनी चीन ली ऐसे एरशालू मनुष्यों को ऐसा ही दंड मिलना चाहिए नहीं प्रभू, नहीं प्रभू नहीं मेरे कहने से इन्हें शमा कर दीजे प्रभू इन्हें इनकी आँखों की रोशनी वापस दे दीजे इन दोनों की तरफ से मैं आपसे शमा मांगती हूँ प्रभू ठीक है गायत्री, तुम्हारे कहने पर मैं दोनों को शमा कर देता हूँ तुम हमेशा खुश रहो, मेरा अशिरबाद सदैव तुम्हारे साथ है इतना कहकर भूले नात अंतर ध्यान हो जाते हैं गायत्री के जेट जेठानी शर्मिंदगी से वापस लोड़ जाते हैं उस दिन के बाद गायत्री अपनी सास और पती महेश के साथ भगवान भूले नात की कृपा से खुशी-खुशी जीवन व्यतीत करने लगती है